हाय एवरीवन, आज के video lecture में एक छोटा सा theorem पढ़ेंगे। theorem है continuous image of a connected space is connected. ठीक है, यानी क्या कि अगर मैं दो स्पेस लेती हूँ, मान लीजिए एक्स और वाई, ठीक है, स्पेस यानी कि वेक्टर स्पेस, और इन दोनों के बीच में जो है एक फंक्शन है एफ, और यहाँ पे एफ कैसा है, कंटिन्यूअस है, कंटिन्यूअस है, ठीक है। तो इस एफ के अंडर एक्स की जो इमेज आएगी वाई में, ठीक है, मान लीजिए वो क्या है, एफ ऑफ एक्स है। So let f of x क्या है, continuous image of, continuous image of x, continuous image of x. Continuous image क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमें दिया गया है कि एफ कैसा है, कंटिन्यूअस है, ठीक है। तो उस केस में अगर इफ एक्स जो है वो कनेक्टेड है, ठीक है, तो एफ ऑफ एक्स भी क्या होगा, कनेक्टेड होगा। So f of x is also connected, ठीक है। अगर ये जो फंक्शन है, अगर ये वन वन, सॉरी, अगर ये ऑन टू भी होता है तो, अगर ऑन टू होता है तो एफ ऑफ एक्स किसके बराबर आ जाएगा, वाई के बराबर आ जाएगा, ठीक है। तो इतना क्लियर है कि if f is on to, तो ये जो पूरी की पूरी वाई है यही क्या हो जाएगी, कंटिन्यूअस इमेज हो जाएगी एक्स की। तो उस केस में f of x is equal to y, ठीक है। ओके, तो हम इसको शो करेंगे बाय कॉन्ट्राडिक्शन मेथड, ठीक है। सो मानते हैं, लेट, मान लीजिए कि एफ ऑफ एक्स जो है वो डिसकनेक्टेड है। So let f of x be disconnected, ठीक है। अब आपको एक चीज़ यहाँ पे ध्यान में रखनी है कि आपने जो है कॉन्ट्राडिक्शन लानी है, लेकिन कुछ गिवन चीज़ें हैं, जैसे कि कंटिन्यूटी दी गई है कि एफ कंटिन्यूअस है, तो उस हिसाब से हमें जो है एफ ऑफ एक्स की जो डिसकंटिन्यू डिसकनेक्टिविटी है इसको ध्यान में रखना पड़ेगा, ठीक है। अब क्योंकि हमने एक theorem पढ़ा था कि अगर कोई सेट डिसकनेक्टेड होता है, इसका मतलब ये है कि उस सेट के अंदर एक उसका सबसेट ऐसा ज़रूर मिलेगा जो ओपन भी होगा और क्लोज भी होगा, ठीक है। तो अगर आपको वो theorem ध्यान में है तो हमने उसके सेकेंड पार्ट में ये शो किया था कि, ठीक है, आपको थोड़ा सा रिवाइज कराती हूँ कि अगर x डिसकनेक्टेड है, ठीक है, तो x को जो है ए यूनियन बी, जहाँ पे ए और बी डिसजॉइंट सेट है और ये सेपरेबल है, ठीक है, तो इस तरह से x is equal to A union B के रूप में लिखा जा सकता है, ठीक है। और हमने ये शो किया था प्रूव करते करते हम ये आए थे कि इसमें ए और बी ये दोनों कैसे हैं, ओपन है और दोनों क्लोज भी हैं। ठीक है, तो इस तरह से हमने theorem प्रूव किया था कि अगर x डिसकनेक्टेड है तो सेट मिलेंगे जो ओपन भी होंगे क्लोज भी होंगे। तो उस केस में हमने ये दिखाया था कि A and B both are open. तो ए और बी क्या, ये जो ओपननेस है इसकी मदद हम यहाँ पे लेंगे। क्लियर है? ठीक है, सो यहाँ से एक चीज़ क्लियर है कि अगर x डिसकनेक्टेड है तो x को हम दो ओपन सेट के यूनियन में लिख सकते हैं जहाँ पे ये a और b कैसे हैं, डिसजॉइंट है। ठीक है, ये पहले तो a और b सेपरेबल है, लेकिन उसी सेपरेबल वाली कंडीशन से जो है हम इन दोनों को ओपन भी दिखाते हैं। तो हम सेपरेबल वाला जो कॉन्टेक्स्ट है वो नहीं लेंगे, क्योंकि सेपरेबल वाला जो थीम है वो इस कंटिन्यूटी के अंदर लागू नहीं हो सकता, क्योंकि हमने अभी तक ऐसा कोई theorem नहीं पढ़ा है जहाँ पे सेपरेबल और कंटिन्यूटी के बीच में कुछ रिलेशन दी गया हो। तो कंटिन्यूटी और ओपननेस के बारे में कुछ कहा गया है, इसीलिए हम क्या लेंगे कि अगर एफ ऑफ एक्स डिसकनेक्टेड है तो इसका क्या मतलब होगा, ऐसे दो ओपन सेट, कैसे डिसजॉइंट ओपन सेट, ऐसे दो open set A and B open exist करेंगे सच दैट कि ये जो एफ ऑफ एक्स है इसको हम क्या लिख सकते हैं, ए यूनियन बी लिख सकते हैं, और यहाँ पे ये ए और बी कैसे हैं, डिसजॉइंट है। क्लियर है? ओके, सो हमने क्या लिख दिया, एफ ऑफ एक्स को जो है ए यूनियन बी लिख दिया where A and B are open. अब दोनों तरफ इनवर्स ले लेते हैं। ठीक है, so F inverse of f of x is equal to F inverse of A union B. This implies, अब F inverse of f of x कितना आएगा, एक्स आएगा। ठीक है, और विच इज इक्वल टू, अब आप इस इनवर्स को जो है अंदर डिस्ट्रीब्यूट कर दीजिए। So this is F inverse of A union F inverse of B. अब यहाँ पे आपकी जो है, जो ये कंटिन्यूटी वाली कंडीशन है वो काम में आएगी। देखिए ए और बी क्या है, ओपन है, किधर ओपन है, ए और B are open in Y, और एफ कैसा है, कंटिन्यूअस है। तो इसका मतलब क्या होगा कि कंटिन्यूअस इमेज के अंदर इनका जो इनवर्स इमेज होगा वो भी ओपन होगा, लेकिन एक्स में। दिस इम्प्लाइज कि एफ इनवर्स ऑफ ए और एफ इनवर्स ऑफ बी कैसे होंगे, ओपन होंगे Y के अंदर, ठीक है, सॉरी x के अंदर। तो हमने देखिए क्या कर दिया, x को जो है दो ओपन सेट के यूनियन के रूप में लिख दिया, लेकिन अभी तक हमने ये नहीं दिखाया है कि दोनों एम्प्टी भी है कि नहीं है, ठीक है। एक बार देख लेते हैं कि ये दोनों का, सॉरी मतलब इन दोनों का इंटरसेक्शन एम्प्टी है कि नहीं है, यानी कि डिसजॉइंट है कि नहीं है। क्लियर है? ओके, तो अगर मैं F inverse A intersection F inverse B, इन दोनों का इंटरसेक्शन लेते हैं तो इसको आप लिख सकते हो कि F inverse of A intersection B, ठीक है। अब ए इंटरसेक्शन बी क्या है? A intersection B is empty, so F inverse of empty is what? Empty, ठीक है। तो इसका मतलब ये हो गया कि x is equal to F inverse of A union F inverse of B, where these two set F inverse of A and F inverse of B are open and disjoint हैं दोनों। तो इस हिसाब से x क्या हो गया? X is, x is disconnected, ठीक है। और ये क्या है? This is contradiction. क्यों? क्योंकि हमारा जो x है वो कैसा गिवन है? X is connected, ठीक है। So x is disconnected which is contradiction, hence x f of x जो हमने लेके चले थे वो गलत लेके चले थे, so f of x is connected, ठीक है। तो ये सिंपल सा इसका क्या है, theorem है। और इसमें एक छोटी सी ऑब्जर्वेशन है जो आप बस यूँ ही देख के भी बता सकते हो कि हाँ अगर कोई सेट कनेक्टेड है, मान लीजिए ये हमारा x है और ये y है, ठीक है, मान लीजिए ये ऑन टू भी है और इनके बीच में ये f continuous है, तो आ, अगर x connected है तो ये जो y है जिसे हम f of x कह रहे हैं ये भी कनेक्टेड होगा। ऐसा क्यों? देखिए अगर मान लेते हैं, मान लेते हैं कि f of x जो है वो डिसकनेक्टेड है, जैसे कि हमने यहाँ पे माना है, इसका मतलब ये है कि बाय theorem हमने देखा है कि अगर कोई डिसकनेक्टेड होता है तो उसके अंदर एक ऐसा सेट ज़रूर मिलेगा कोई ए सच that ये ओपन भी होगा और क्लोज्ड भी होगा, ठीक है। तो उस केस में हमारा f of x क्या होगा? डिसकनेक्टेड होगा, ठीक है। हम मान के चल रहे हैं कि f of x is disconnected, hence there exist a set which is both open and close in f of x और y। Clear है। अब a जो है वो ओपन है तो f inverse of a क्या होगा? इधर ओपन होगा। अब ए क्लोज भी है तो एफ इनवर्स ऑफ ए इधर क्या होगा, मतलब यही क्या होगा, क्लोज्ड भी होगा। ठीक है, तो एक्स के अंदर हमारे पास एक ऐसा सेट मिल रहा है जो ओपन भी है और क्लोज भी है, इस हिसाब से एक्स भी क्या होगा, डिस्कनेक्टेड होगा। क्लियर है? सो दिस इम्प्लाइज कि हमने जो अज्यूम किया था वो गलत किया था, क्योंकि एक्स क्या है, कनेक्टेड है, है ना। सो, हमने जो अज्यूम किया था वो गलत किया था, इसीलिए f of x is connected. ठीक है, तो बस इसी चीज़ को थोड़ा सा यहाँ पे एक्सप्लेन किया है, अदरवाइज ये बहुत सिंपल वे में आप इस चीज़ को समझ सकते हैं। क्लियर है? So continuous image of connected space is connected.